नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम नीरज चोपड़ा से जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न इससे पहले विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं या फिर आने वाले समय में आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन सारे प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV गुरुजी या KV Guruji dot in के ऊपर मिल जाएगी। वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा किस राज्य से संबंधित खिलाड़ी हैं? तो आपको पता होना चाहिए कि नीरज चोपड़ा हमारे हरियाणा राज्य से संबंधित खिलाड़ी हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। नीरज चोपड़ा की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनका जन्म चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हरियाणा के पानीपत जिले में हुआ था। अगला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? तो ये तो आपको अच्छे से पता होगा। नीरज चोपड़ा की जब हम लोग बात करते हैं तो ये हमारे देश के भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। किसके खिलाड़ी हैं? भाला फेंक के ये खिलाड़ी हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। देखिए, जब हम लोग भाला फेंक की बात करते हैं तो ये आपके ट्रैक और फील्ड के अंतर्गत एक खेल माना जाता है। देखिए, जब हम लोग ट्रैक और फील्ड की बात करते हैं तो जो भी आपके रनिंग है या फिर लंबी कूद, ऊंची कूद या फिर भाला फेंक हो गया, ये सारे हमारे ट्रैक और फील्ड के अंतर्गत आते हैं। तो नीरज चोपड़ा हमारे ट्रैक और फील्ड के अंतर्गत भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा भारतीय सेना में किस पद पर कार्यरत हैं? तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि नीरज चोपड़ा इस समय जो भारतीय सेना है उसमें सूबेदार के पद पर हैं। किस पद पर हैं? सूबेदार के पद पर हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये आप लोग देख सकते हैं नीरज चोपड़ा जो कि भारतीय आर्मी के ड्रेस में है और ये वर्तमान में भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर कार्यरत हैं। अगला प्रश्न है कि वर्ष दो हज़ार बीस के टोक्यो ओलंपिक ने ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने कितनी दूरी के साथ भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता था? तो आपको पता होना चाहिए कि फाइनल मुकाबले में नीरज चोपड़ा ने जो भाला है उसको सत्तासी पॉइंट पाँच आठ मीटर दूर फेंका था। कितना? सत्तासी पॉइंट पाँच आठ मीटर दूर फेंका था। और इसी के साथ साथ भारत और एशिया के ये पहले खिलाड़ी बन गए थे जिन्होंने ओलंपिक में जैवलिन थ्रो में जीता है गोल्ड मेडल। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार बाईस में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता? तो ये जो आपका टूर्नामेंट है आज ही इसमें नीरज चोपड़ा ने आपके रजत पदक जीता है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में आपको ध्यान रखना है।
देखिए, ये जो हमारा वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप है, इसका आयोजन अमेरिका के यूजीन के ओरिजन में किया गया था। फाइनल मुकाबले की अगर हम लोग बात करते हैं तो ग्रेनेडा देश के जो एंडरसन पीटर्स हैं, इन्होंने भाले को नब्बे दशमलव पाँच चार मीटर दूर फेंका था, तो इसलिए इनको गोल्ड मेडल मिला। नीरज चोपड़ा की अगर हम लोग बात करते हैं तो इन्होंने भाले को अट्ठासी पॉइंट एक तीन मीटर दूर फेंका था और इसी के साथ में इन्होंने यहाँ पर रजत पदक जीता है। तो जरूर ध्यान रखिएगा, अट्ठासी पॉइंट एक तीन मीटर के साथ में नीरज चोपड़ा ने यहाँ पर रजत पदक जीता है। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष के विश्व अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप में छियासी पॉइंट चार आठ मीटर दूरी के साथ नीरज चोपड़ा ने रिकॉर्ड बनाया था? तो यहाँ पर भी इन्होंने पदक जीता था और पहले भारतीय बने थे जिन्होंने अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप में कोई पदक जीता था और ये रिकॉर्ड इन्होंने बनाया था दो हज़ार सोलह में। कब? दो हज़ार सोलह में जो विश्व अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप हुआ था पोलैंड में, उसमें नीरज चोपड़ा ने जीता था गोल्ड मेडल। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अब ये आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारा वर्ल्ड अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप है ये दो हज़ार सोलह में पोलैंड में हुआ था और इसमें नीरज चोपड़ा ने जीता था गोल्ड मेडल। वहीं पर दो हज़ार सोलह में हो ची मिन में आपका एशियन जूनियर चैंपियनशिप हुआ था और इसमें नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल जीता था। अगला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा ने वर्ष दो हज़ार बाईस में स्टॉकहोम डायमंड लीग में कितनी दूरी तक भाला फेंककर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है? तो बस पॉइंट जीरो सिक्स मीटर से ये चूक गए, अदरवाइज नब्बे मीटर का इनका रिकॉर्ड होता। तो इन्होंने भाले को नवासी पॉइंट नौ चार मीटर दूर फेंका था। कितना? नवासी पॉइंट नौ चार मीटर दूर फेंका था इसी साल और ये इनका अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एशियाई खेल दो हज़ार अठारह में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता था? तो ध्यान रखिएगा, इसमें नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था। यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। दो हज़ार अठारह का जो एशियाई खेल है वो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में आयोजित हुआ था और इसमें अट्ठासी पॉइंट जीरो छह मीटर के साथ में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार अठारह में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता था? तो ध्यान रखिएगा, दो हज़ार अठारह में नीरज चोपड़ा ने आपके गोल्ड मेडल जीता था। कौन सा गोल्ड मेडल? इन्होंने कॉमनवेल्थ में भी जीता था। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। दो हज़ार अठारह में जो आपके राष्ट्रमंडल खेल हैं इनका आयोजन ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में किया गया था।
और यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने छियासी पॉइंट चार सात मीटर की दूरी के साथ में गोल्ड मेडल जीता था। तो ध्यान रखिएगा, कॉमनवेल्थ या फिर हम लोग एशियन गेम की बात करें, दोनों में ही दो हज़ार अठारह में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था। अगला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा को किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो अर्जुन पुरस्कार की अगर हम लोग बात करते हैं, खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला ये पुरस्कार है और इससे वर्ष दो हज़ार अठारह में नीरज चोपड़ा को सम्मानित किया गया था। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये आप लोग देख सकते हैं, हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं और इन्हीं के द्वारा नीरज चोपड़ा को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारतीय सेना के किस पदक से नीरज चोपड़ा को सम्मानित किया गया है? आपको पता होना चाहिए कि पिछले साल यानी कि दो हज़ार इक्कीस में नीरज चोपड़ा को भारतीय सेना के विशिष्ट सेवा मेडल और परम विशिष्ट सेवा मेडल, ध्यान रखिएगा विशिष्ट सेवा मेडल और परम विशिष्ट सेवा मेडल दोनों से सम्मानित किया गया था। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो पिछले साल रिपब्लिक डे के अवसर पर हमारे जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं उन्होंने नीरज चोपड़ा को सम्मानित किया था। अगला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा को वर्ष दो हज़ार बाईस में भारत सरकार के द्वारा किस नागरिकता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ध्यान रखिएगा ये जो पुरस्कार है वो आपका पद्मश्री है। दो हज़ार बाईस में जिन भी लोगों को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है उनमें से नीरज चोपड़ा आपके एक हैं और इस साल इनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि दो हज़ार इक्कीस में टोटल हमारे बारह खिलाड़ियों को खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो नीरज चोपड़ा को भी दो हज़ार इक्कीस में खेल रत्न पुरस्कार मिला था। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार इक्कीस में किस शहर में स्थित आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट स्टेडियम का जो नाम है वो नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा गया है? तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट स्टेडियम है ये आपको मिलेगा महाराष्ट्र के पुणे में। कहाँ पर? महाराष्ट्र के पुणे में ये स्टेडियम है। और पिछले साल ओलंपिक के बाद में हमारे जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं उन्होंने इसका नाम बदलकर नीरज चोपड़ा के नाम पर किया था। तो ये आप लोग देख सकते हैं, इसका जो नया नाम है वो आपका है Neeraj Chopra stadium army sports institute Pune cantt. तो पुणे में इसका नाम बदला गया था। अगला प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा के जीवन पर आधारित पुस्तक गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक कौन है? तो ध्यान रखिएगा, ये जो पुस्तक है इसी साल फरवरी में आपकी पब्लिश हुई है और इस पुस्तक को लिखा है खेल पत्रकार नवदीप सिंह गिल ने। किसने? नवदीप सिंह गिल के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये पुस्तक आप लोग देख सकते हैं, ये नवदीप सिंह गिल ने लिखा है, जिसका नाम है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। यहाँ पर भी आपको एक पुस्तक दिखाई दे रही होगी जिसका नाम है Neeraj Chopra from Panipat to podium, और ये जो पुस्तक है इसको लिखा है अर्जुन सिंह कादियान ने। तो ये दो पुस्तकें नीरज चोपड़ा के ऊपर हैं, दोनों के बारे में आपको ध्यान रखना है। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा लिखा है नवदीप गिल ने और अर्जुन सिंह कादियान ने लिखा है Neeraj Chopra from Panipat to podium. तो इस प्रकार से जो भी हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न थे उनको हमने डिस्कस कर लिया है। अब आइए जल्दी से हम लोग नीरज चोपड़ा ने जो आपके पदक जीते हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे ओलंपिक खेलों की। आपको ध्यान रखना है सत्तासी पॉइंट पाँच आठ मीटर के साथ में गोल्ड मेडल यहाँ पर जीता इन्होंने। एशियन गेम जो हुए थे दो हज़ार अठारह में, इसमें इन्होंने अट्ठासी पॉइंट ज़ीरो छह मीटर के साथ में गोल्ड मेडल जीता। राष्ट्रमंडल खेल जो दो हज़ार अठारह में हुए थे, इसमें इन्होंने छियासी पॉइंट चार सात मीटर के साथ गोल्ड मेडल जीता था। इसके अलावा एशियन चैंपियनशिप की बात करें जो कि दो हज़ार सत्रह में भुवनेश्वर में हुआ था, इसमें भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। वर्ल्ड अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप की बात करें जो कि दो हज़ार सोलह में पोलैंड में हुआ था, इसमें भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। और साउथ एशियन गेम जो कि दो हज़ार सोलह के गुवाहाटी में हुए थे, इसमें भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो आप लोग देख सकते हैं अपने कैरियर में नीरज चोपड़ा ने टोटल छः गोल्ड मेडल जीते हैं। तो इनसे पहले भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं, इसको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। जाते जाते आपके लिए एक सवाल है, नीचे कमेंट में मुझे ये बताइएगा कि दुनिया में ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसके नाम पर सबसे दूर भाला फेंकने का रिकॉर्ड है। तो उसका नाम आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा। फिलहाल इसकी जो पीडीएफ दूंगा उसमें उस व्यक्ति का नाम मेंशन होगा। तो वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।